दोस्तों, कल है 23 मार्च मतलब Pakistan के Pakistan डे परेड। दोस्तों, इस दिन के इतिहास के बारे में आप जानेंगे तो आपको काफी अधिक हंसी आएगा, पर आज के इस वीडियो में आप लोगों को इस दिन के इतिहास के बारे में नहीं बताऊंगा, बल्कि हाल ही में Pakistan के तरफ से दिया गया एक इंडिकेशन के बारे में बताऊंगा, जहां पे बताया जा रहा है कि शायद Pakistan अपने बेड़े में टर्किश मेड अनमैन एरियल व्हीकलों को शामिल किया है। दोस्तों, असल में ये इंडिकेशन आज का नहीं है, बल्कि उस समय का है जब Pakistan के बेड़े में Chinese made J ten C एयरक्राफ्टों को शामिल किया जा रहा था। तब एक वीडियो के माध्यम से Pakistan के द्वारा हाल फिलहाल में ही प्रोक्योर किया हुआ हथियारों को दिखाया गया। इस वीडियो में Pakistan के द्वारा H Q nine V surface to air missile system, Turkish made Akinci और Bayraktar T B two unmanned aerial vehicle और Y L C eight E radar को दर्शाया गया। और माना जा रहा है कि ये सभी हथियार Pakistan अपने बेड़े में शामिल कर चुका है, जिनमें Turkish made in unmanned aerial व्हीकलों को लेकर खुलासा Pakistan की तरफ से तेईस मार्च के दिन किया जा सकता है। दोस्तों, ये जो तेईस मार्च है ये Pakistan के लिए काफी सिग्निफिकेंट है और इसे Pakistan डे कहा जाता है। पर अगर आप इसके बारे में जानेंगे तो आपको हंसी भी आएगा। असल में भारत में इंडिपेंडेंस के कुछ सालों के अंदर ही कॉन्स्टिट्यूशन बना लिया गया था और भारत को एक गणतंत्र के रूप में स्थापित करने के साथ साथ भारत में गणतंत्र दिवस को भी आयोजित किया गया। मतलब ऐसा दिन जहां पे भारत डेमोक्रेसी को सेलिब्रेट करता है और साथ ही साथ पूरा दुनिया को दिखाता है कि Bharat as a democratic country उसके सैन्य ताकत कितना है। Pakistan की तरफ से भी ऐसे ही सिमिलर आयोजन करने का इरादा बनाया गया, पर दुर्भाग्य का बात है यह है कि Pakistan में किसी तरीके का कोई डेमोक्रेसी नहीं है। ऐसे में Pakistan कोई रिपब्लिक डे तो आयोजित नहीं कर सकता था, लेकिन भारत को कॉपी करने के चक्कर में एक नया दिन का शुरुआत किया गया जिसे Pakistan डे कहा जाता है। ना ये Pakistan के स्थापना दिवस है और ना ही Pakistan में लिखा गया संविधान को लागू करने का दिन है। वैसे तो Pakistan में संविधान नाम के है, पर यहाँ पे टोटल डिक्टेशनशिप चलता है। पर दोस्तों, इस बात को दरकिनार करते हुए चलिए हम जानते हैं कि टर्किश मेड ये Akıncı और Bayraktar T V two unmanned aerial व्हीकलों का क्या खासियत है। दोस्तों, Bayraktar T V two unmanned aerial vehicle वही यूएवी है जिसका इस्तेमाल अजरबैजान आर्मेनिया के लड़ाई के दरमियान हुआ था और उसके बाद से ही इन अनमैन एरियल व्हीकलों को काफी अधिक हाईलाइट भी किया गया। इवन दावा किया जाता है कि ये unmanned aerial vehicle Ukraine Russia के लड़ाई के दरमियान भी इस्तेमाल हो रहा है और यूक्रेन को सिग्निफिकेंट बढ़ोतरी भी दे रहा है। ये बायरक्टर टीवी टू असल में एक कॉम्बैट एरियल व्हीकल है जिसे medium altitude long endurance vehicle भी कहा जाता है। मतलब इसके पास हवा से हथियारों को दागने का क्षमता है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Turkey के अलावा इन अनमैन एरियल व्हीकलों का इस्तेमाल Azerbaijan, Estonia, Kazakhstan, Libya, Morocco, Pakistan, Poland, Qatar, Turkmenistan और यूक्रेन कर रहा है। जबकि इराक और नाइजीरिया के तरफ से भी अनमैन एरियल व्हीकलों को खरीदने का ऑर्डर प्लेस किया गया है। जबकि यह भी बताया जा रहा है कि Albania, Bulgaria, Hungary, Kazakhstan, Latvia, Oman, Rwanda, Somalia और सर्बिया जैसे देश भी इन अनमैन एरियल व्हीकलों को खरीदना चाहता है। दोस्तों, बायरक्टर टीवी टू असल में आकार में काफी छोटा व्हीकल है जिसका लंबाई 6.5 मीटर और विंग स्पैन 12 मीटर है। इसके maximum take off weight 700 kilogram है और payload क्षमता सिर्फ 150 किलोग्राम है। इसमें एक 100 हॉर्स पावर के इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसका फ्यूल कैपेसिटी करीब करीब 300 लीटर है। मैक्सिमम ये 220 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से उड़ान भर सकता है, जबकि इसका क्रूजर रफ्तार 130 किलोमीटर पर आवर है।
रेंज करीबन डेढ़ सौ किलोमीटर है और ये पच्चीस हजार फीट के ऊंचाई से उड़ सकता है, पर इसके ऑपरेशनल ऑल्टीट्यूड सिर्फ अठारह हजार फीट है। ये सत्ताईस घंटा लगातार उड़ान भर सकता है और बताया जा रहा है कि इसमें चार हार्ड पॉइंट है जिसमें छोटे आकार के हथियारों को ही लगाया जा सकता है, जैसे कि प्रिसिशन गाइडेड हथियार, rocket, air to ground, anti tank missile और इक्यासी मिलीमीटर के मोटार। जबकि Akinci ड्रोन इसके तुलना में आकार में बड़ा और ज्यादा payload लेने का क्षमता वाला ड्रोन है। वैसे तो ये ड्रोन 6 दिसंबर साल 2019 में अपना पहला उड़ान भरा, लेकिन पिछले साल 29 अगस्त के दिन ही पहली बार इसे टर्किश बेड़े में शामिल किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक अब तक ऐसे नौ ड्रोनों को ही निर्माण किया जा सका, जिनमें तीन प्रोटोटाइप और छह सीरियल प्रोडक्शन वर्जन है। कहीं पे भी इन ड्रोनों को Pakistan को बेचे जाने का कोई खबर नहीं है, पर कई बार पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्टों में बताया जा चुका है कि Pakistan ऐसे ड्रोनों को खरीदना चाहता है। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक ये जो Akinci ड्रोन है ये एक हजार तीन सौ पचास किलोग्राम के payload को लेकर उड़ान भर सकता है और इसके मैक्सिमम Takeoff Weight करीबन पाँच हजार पाँच सौ किलोग्राम है। लंबाई में ये ड्रोन बारह पॉइंट दो मीटर है और इसका विंग स्पैन करीबन बीस मीटर है, जबकि इसके हाइट करीबन चार पॉइंट एक मीटर है। इसमें दो सात सौ पचास हॉर्स पावर वाले इंजन का इस्तेमाल किया गया है। ये जो ड्रोन है ये मैक्सिमम तीन सौ इकसठ किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से उड़ान भर सकता है, जबकि इसका क्रूजर स्पीड करीब करीब दो सौ चालीस किलोमीटर पर आवर है। रेंज करीब करीब सात हजार पाँच सौ किलोमीटर बताया जाता है, जबकि एंड्योरेंस पच्चीस घंटा है। ये ड्रोन चालीस हजार फीट के ऊंचाई तक उड़ान भर सकता है और तीस हजार फीट के ऊंचाई से ऑपरेशन को अंजाम दे सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक इस ड्रोन में आठ हार्ड पॉइंट है, जिसके सहारे ये वजन में अधिक भारी हथियारों को और लंबे दूर तक मार करने वाले हथियारों को कैरी कर सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।